प्रस्तुत पुस्तक है हमारे प्रेरक स्वामी विवेकानंद और इसका संकलन और संपादन किया है प्रोफेसर बी एल चौधरी and doctor Shankar Chaudhary. इसमें फर्स्ट चैप्टर है संक्षिप्त जीवनी। संक्षिप्त जीवनी में सबसे पहले देखेंगे श्री रामकृष्ण के चरणों में। युवक नरेंद्र नाथ ने दर्शन, संगीत और व्यायाम में अपनी पहचान बना ली, जिससे वे अपने साथियों में निर्विवाद नेता हो गए थे। महाविद्यालय में उन्होंने पाश्चात्य विचारधारा का भी अध्ययन कर लिया था। एक ओर तो उनमें जन्मजात अध्यात्म की प्रवृत्ति और प्राचीन धार्मिक परंपराओं व विश्वासों के प्रति सम्मान था तो दूसरी ओर तर्क करने के स्वभाव के साथ साथ कुशाग्र प्रतिभा तब इन दोनों में संघर्ष होने लगा था। ऐसी विकट मना स्थिति में उन्होंने तत्कालीन सामाजिक धार्मिक आंदोलन ब्रह्म समाज में सुख पाने का प्रयास किया। ब्रह्म समाज निराकार ब्रह्म को मानता और मूर्ति पूजा को नकारता था तथा अन्यान्य क्षेत्रों में अपने को समाज सुधारक के रूप में प्रस्तुत करता था। इसी समय नरेंद्र के युवा मन में ईश्वर के अस्तित्व पर प्रश्न उठा। नरेंद्रनाथ अनेक प्रख्यात धार्मिक नेताओं से इस प्रश्न के साथ मिले, किंतु उन्हें अपने प्रश्नों का संतोषजनक उत्तर कहीं नहीं मिला। हाँ, इस प्रकार के लगातार संपर्क से उनकी आध्यात्मिक बेचैनी और भी बढ़ गई थी। अध्यापक विलियम हेस्टी से नरेंद्र नाथ ने सर्वप्रथम दक्षिणेश्वर के संत श्री रामकृष्ण परमहंस के बारे में सुना था। उन्होंने नरेंद्रनाथ से कहा था, तुम्हारे सभी प्रश्नों का उत्तर श्री रामकृष्ण ही दे सकते हैं। उनकी जिज्ञासा और नित उठते नए प्रश्नों को देखकर उनके चचेरे भाई रामचंद्र दत्त ने नरेंद्र को दक्षिणेश्वर में रहने वाले महान संत श्री रामकृष्ण परमहंस से मिलने के लिए प्रोत्साहित किया। आधुनिक भारत का संत श्री रामकृष्ण और उनके संदेशों के वाहक नरेंद्र इन दो महान आत्माओं की महान ऐतिहासिक भेंट सन अठारह सौ इक्यासी में कलकत्ता के सुरेंद्रनाथ मित्र के आवास पर हुई। नरेंद्रनाथ ने उनसे पूछा, महाराज, क्या आपने ईश्वर को देखा है? श्री रामकृष्ण ने उत्तर दिया, हाँ, मैंने ईश्वर को वैसे ही देखा है जैसे मैं यहाँ तुम्हें देख रहा हूँ, बल्कि और भी तीव्रता से।
ऐसा सहज सपाट उत्तर सुनकर नरेंद्र अचंभित हो गए थे। उन्हें लगा कि जो ईश्वर को प्रत्यक्ष देखने का प्रबल विश्वास दिखा रहे हैं, वे ही उन्हें भी ईश्वर से साक्षात्कार करा सकते हैं। बस फिर तो नरेंद्र नाथ श्री रामकृष्ण के शिष्य हो गए। श्री रामकृष्ण परमहंस को सभी ठाकुर कहा करते थे। ठाकुर ने भी नरेंद्र नाथ से प्रथम मिलन के समय ही जान लिया था कि नरेंद्र पहले से ही ध्यान सिद्ध हैं और उन्हें लगा कि यह दिव्यात्मा पृथ्वी पर मनुष्यों का उद्धार करने के लिए ही आया है। ठाकुर श्री रामकृष्ण ने कई प्रकार से अपने शिष्य नरेंद्र नाथ की परीक्षा ली। उसी तरह नरेंद्र नाथ ने भी अपने गुरु श्री रामकृष्ण को परखा और उन्हें सच्चे सदगुरु के रूप में ही पाया। सन अठारह सौ चौरासी में नरेंद्र नाथ के पिता का निधन हो गया। नरेंद्र नाथ के परिवार को अनेक कठिनाइयाँ और अड़चनें झेलनी पड़ी। नरेंद्र नाथ ने अभी तो अपने जीवन में प्रचुर आध्यात्मिक संपन्नता का अनुभव किया था, अब उसे अत्यंत निर्धनता का अनुभव हुआ। इस अत्यंत निर्धनता और परिवार के कष्ट ने उन्हें श्री रामकृष्ण की सहायता मांगने के लिए उन्मुख किया। ठाकुर ने सुझाया कि पारिवारिक कष्टों के निवारण के लिए दक्षिणेश्वर की माँ काली से स्वयं ही प्रार्थना करें। जब वे मंदिर में गए तो उन्होंने देखा कि चिन्मयी माँ उन्हें वरदान देने के लिए स्मित मुद्रा में खड़ी हुई है। नरेंद्रनाथ परिवार के लालन पालन की भीख मांगना भूल गए और माँ से केवल ज्ञान, वैराग और भक्ति की ही प्रार्थना की। श्री रामकृष्ण ने उन्हें तीन बार माँ की शरण में भेजा और तीनों बार ना तो उन्होंने अन्न मांगा और ना कोई भौतिक सहायता की प्रार्थना की। अंततः श्री रामकृष्ण ने आशीर्वाद दिया कि उनके परिवार को साधारण वस्त्र और भोजन की कमी कभी भी नहीं रहेगी। नरेंद्र श्री रामकृष्ण के सबसे प्रिय शिष्य बन गए थे। उन्होंने नरेंद्र को आध्यात्मिक मार्गदर्शन के साथ साथ भरपूर प्रेम दिया। अठारह में श्री रामकृष्ण जब कैंसर से गंभीर बीमार हुए तो उन्हें उपचार के लिए पहले श्यामपुकुर और बाद में कोलकाता के बाहरी क्षेत्र काशीपुर में एक किराए के मकान में लाया गया। यहाँ नरेंद्र नाथ ने अपने गुरु भाइयों के साथ ठाकुर की मनपूर्वक सेवा की। इस अवधि में गुरु के अधीन नरेंद्र नाथ की शिक्षा को अंतिम रूप मिला। यही विलक्षण समय था जब वे अपने भीतर तीव्र वेग से जलने वाली आध्यात्मिक आग को विविध गहन साधनाओं के माध्यम से अभिव्यक्त कर सके थे। गुरुजी ने अपने युवा शिष्यों को नरेंद्र नाथ के नेतृत्व में लाकर इस साधना शक्ति का उपयोग भी किया।
एक दिन नरेंद्र नाथ ने ठाकुर के समक्ष निर्विकल्प समाधि में जाने की इच्छा व्यक्त की। तब श्री रामकृष्ण ने कहा, नरेंद्र, तुम केवल अपनी मुक्ति की इच्छा रखते हो। तुम्हें तो विशाल वटवृक्ष की तरह बनना पड़ेगा, जिसकी छाया में समस्त पृथ्वी के मनुष्य शांति प्राप्त कर सकें। उन्होंने ऐसा कहा, तथापि उन्हीं की कृपा से नरेंद्र नाथ ने एक दिन निर्विकल्प समाधि की अवस्था भी प्राप्त की और माँ काली की शक्ति और स्नेह का प्रत्यक्ष अनुभव किया। काशीपुर में ही ठाकुर ने एक कागज पर लिखा था, नरेंद्र शिक्षा देगा।